दोस्तों, आप सभी का एक क्वेश्चन जो कि हमेशा यही पूछा जाता है, जो कि मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिए गए हैं सभी क्वेश्चन आपके एयरफोर्स के एग्जाम, नेवी एमआर के joining, vacancy update and PFT. और दोस्तों आपको जो ये चीज़ें जो हमेशा मुझे मिलती है, और यहाँ पे देखिए कैंडिडेट्स बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं। और यहाँ पे जो आपका जो सवाल बनता है कि आपकी वैकेंसी नहीं आ रही है और आपके जो ज्वाइनिंग नहीं हो रही है, तो ये सारे सवाल आपके बनते हैं। और मुझे पूछा जाता है कि हम जो बेरोजगार, यानी हमें बेरोजगारी एक जो बहुत ज़्यादा सामना कर रहा है इन दिनों में, और अब की बार खास करके जो कि लोगों ने कोरोना का एक बहाना बनाकर सभी लोगों को जो कि रोजगार मिल रहा था उनको बेरोजगार बना दिया है, और ये एक बहुत बड़ा मुद्दा भी बन चुका है दोस्तों। तो मैं सभी कैंडिडेट से एक चीज जो कि आपको बोलना चाहूंगा, क्योंकि आपको जो उस डिबेट में आपको भाग लेना है, क्योंकि आपके जो मुद्दे हैं ये कोई नहीं सुनेगा दोस्तों, आपको अपने जो हमें खुद ही हैंडल करने होंगे। और इसके लिए क्या करना होगा, क्यों मैं ये बोल रहा हूं, क्योंकि इन दिनों जो चल रहा है वो है आपका एसएससी रेलवे एनटीपीसी। लेकिन दोस्तों एसएससी रेलवे एनटीपीसी ही नहीं, क्यों आप सोचोगे कि आपको जो सेल्फिश नहीं बनना है और आपको ये मत सोचना है कि मुझे क्या लेना देना एसएससी से, लेकिन हमें शिक्षा के जगत को आगे बढ़ाने के लिए हम सभी को एक साथ एकजुट होकर, जो कि दोस्तों आपकी कल एक जो मुहिम चलाई जा रही है वन सितंबर को, तो आपको उसको सपोर्ट करना है। यानी वन सितंबर को आपकी एसएससी एनटीपीसी इनके बारे में आपको जो ट्रेंड करवाना है ट्वीट पे, जो कि यहाँ पे सबसे बड़ा मुद्दा है। और ये आपके लिए क्यों जरूरी है ये भी मैं आपके साथ बात करूंगा दोस्तों। और मुझे जो हर एक कैंडिडेट्स का क्वेश्चन आता है कि सर नेवी के पीएफटी के बारे में अपडेट कब आएगा, लेकिन हो क्या रहा है इसका ध्यान नहीं दिया जा रहा है कि सर आपके पीएफटी के अपडेट के बारे में कुछ नहीं बोला जा रहा है। नेवी जो अब की बार देखिएगा, अगर दोस्तों आपकी जो एमआर की ज्वाइनिंग क्यों नहीं हुई, अगर एयरफोर्स की ज्वाइनिंग हो सकती है तो क्या कोविड नाइन्टीन वहां पे नहीं है? क्या कोविड नाइन्टीन वहां पे नहीं है? लेकिन नेवी जो इस पे चुप्पी साधी हुई है। और कैंडिडेट्स जो कि उनको जो सबसे बड़ा जो डर सता रहा है हर एक कैंडिडेट्स को कि हमारी एज हो जाएगी, एज हो जाएगी, लेकिन ये सभी इनको नहीं दिखता है। और जब नोटिफिकेशन आता है तो एज को चेंज कर देते हैं और आपकी वैकेंसी में बहुत सारे कैंडिडेट्स जो कि प्रीवियसली जो किया गया था कि आपके किसी भी कैंडिडेट्स की ओर ध्यान नहीं दिया गया कि कितने कैंडिडेट्स जो कि इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर रखी थी, लेकिन फिर भी उनका सिर्फ दोस्तों यही कि एज हो गया, तो जो इस प्रकार जो मुद्दे आते हैं तो उस पे जो दोस्तों आपके बहुत सारे कैंडिडेट जो कि डीमोटिवेट होते हैं और जो कि उल्टा सीधा भी करते हैं। और मुझे दोस्तों इस प्रकार के हमेशा कमेंट आते हैं, तो मैं किसी भी कैंडिडेट्स को मोटिवेट करने की ज़रूर मैं प्रयास करता हूं कि सर नेवी एमआर का ज्वाइनिंग नहीं हुआ, मेरी तो लाइफ खराब हो गई। ये सारे सवाल आपके आते रहते हैं। और बहुत सारे कैंडिडेट्स जो कि पीएफटी के बारे में पूछते हैं मुझे कि सर नेवी के पीएफटी का कोई अपडेट आया क्या, लेकिन नेवी जो ऐसी हो चुकी है कि आपको ये भी नहीं बताया जा रहा है कि कब करवाया जाएगा। अगर आपके नीट और जेई जैसे एग्जाम हो सकते हैं, क्यों? क्योंकि दोस्तों वहां पे सरकार को रिवेन्यू आ जाता है, लेकिन यहां पे आपको एमआर के ज्वाइनिंग कराने में जो समस्या और इसी प्रकार का जो मुद्दा है दोस्तों, एसएससी का रिजल्ट डिक्लेयर नहीं किया जा रहा है, तो हमें जो शिक्षा के जगत में जो क्रांति लानी है ये एक बहुत बड़ा मुद्दा हो चुका है। और हम जो ये प्रयास सभी करेंगे कि जो कैंडिडेट्स बेरोजगार है उनको रोजगार मिले सबसे ज्यादा। और दोस्तों सभी जो भी आपके सोशल मीडिया है, जो भी आपके सोशल मीडिया है, ये सब कुछ हमें ही करना पड़ेगा, क्योंकि मीडिया और आपकी सरकार आप पे किसी प्रकार का ध्यान नहीं दे रही है। इसलिए सभी कैंडिडेट्स को एकजुट होना है। और 1 सितंबर को जो मुहिम चल रही है इसमें दोस्तों सभी जितने भी शिक्षक जगत हैं, जितने भी आपके टीचर हैं, जितने भी स्टूडेंट हैं, सभी भाग ले रहे हैं, तो आप क्यों नहीं भाग लोगे? और किसी को भी सेल्फिश नहीं होना है दोस्तों। और आपको जो जितने भी आपके जो आपके जो मीडिया हो गए उनको सभी को बाइकआउट करना है। क्यों करना है? क्योंकि ये कभी आपके मुद्दे के बारे में बात करते ही नहीं है। नेवी और जो आपकी बहुत बड़ी जो कि नेवी और एयरफोर्स एक जो बहुत बड़ी जो कि आपकी अब वैकेंसी दोस्तों क्यों नहीं आ रही? अगर दोस्तों आपकी दिल्ली पुलिस की वैकेंसी आ जाती है, आपके दिल्ली पुलिस की वैकेंसी आ जाती है और आपके अन्य वैकेंसी आ रही है, तो क्या नेवी की वैकेंसी नहीं आ सकती? क्या एयरफोर्स का वैकेंसी नहीं आ सकता? पेपर तो मान लो कि कोरोना के कारण नहीं हो रहा, बट आपके नीट और जेवी के तो एग्जाम करवाए जा रहे हैं, क्या आपके एग्जाम भी करवाए नहीं जा सकते? लेकिन सवाल दोस्तों यहाँ पे भी है, क्योंकि नेवी की अगर वैकेंसी आती तो एक स्टूडेंट को जो कि एक अनुभव हो पाता, क्योंकि उनको जो सबसे बड़ा जो डर सता रहा है कैंडिडेट्स को कि हमारी तो एज हो जाएगी तो हम क्या करेंगे, उल्टे सीधे जो काम है वो आप करेंगे। तो यहाँ पे जो सवाल बन रहा है कि सभी का एक ही क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि सर मेरी तो कोरोना के कारण लाइफ बर्बाद हो गई। दोस्तों कोरोना के कारण नहीं, आपको सेल्फिश और आपके दोस्तों आपको इस मुहिम के साथ जुड़ना होगा।
दोस्तों मैं सभी कैंडिडेट्स, जितने भी कैंडिडेट्स अपने सोशल मीडिया वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और जितने भी आपको वीडियो मिल रहे हैं इसके बारे में, क्योंकि ये चीज़ें जो आजकल ट्रेंड कर रही है तो आपको इन्हीं को ट्रेंड करवाना है। आपको ना दोस्तों किसी प्रकार के मीडिया इनका नहीं, अब आपको अपना जो कि खुद को करना होगा सब कुछ। और यही सभी के द्वारा बोला जा रहा है, जितने भी यूट्यूबर हैं उन सभी को आप बोलो ज़्यादा से ज़्यादा कि आप वीडियो बनाएं इस टॉपिक पे कि हमारे जो रोजगार के लिए जो आप वीडियो बनाइए, क्योंकि साधन एक ही रहा है दोस्तों, यूट्यूब आपका प्लेटफॉर्म जो रहा है वो ही एक प्लेटफॉर्म रहा है और आपको सभी यूथ को इस प्रकार आपको जागना होगा। ये दोस्तों मैं एसएससी के लिए नहीं बोल रहा, लेकिन नेवी के साथ भी आपका ऐसा ही होने वाला है, क्योंकि ऐसा हो रहा है दोस्तों, एयरफोर्स का ज्वाइनिंग हो रहा है तो नेवी एमआर का ज्वाइनिंग क्यों नहीं हो रहा, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जो कि इसका इंतजार कर रहे हैं। और नेवी एमआर जैसा कंपटीशन दोस्तों बहुत हाई मेरिट जाती है, उसमें अगर स्टूडेंट ने बहुत ज़्यादा मेहनत की, अगर उसको टाइम पे ज्वाइनिंग नहीं मिल रही है तो आप सोचिएगा। लेकिन अब की बार ऐसा क्यों हो रहा है, देखिए थोड़ा जो सबसे बड़ा जो रीजन है वो है सरकार का कारण दोस्तों, गवर्नमेंट के कारण ऐसा हो रहा है, सबसे बड़ा रीजन। तो ये जो संदेश आपका गवर्नमेंट तक पहुंचना चाहिए, तो आपको कल एक सितंबर को दोस्तों सभी जो भी यूथ कैंडिडेट्स हैं और आपके जितने भी सोशल मीडिया उन सभी के पास दोस्तों ये मैसेज जाना जरूरी है और आपकी कोई नहीं सुनेगा। ये मैंने तभी लिखा है, ये आपकी कभी सुनी भी नहीं जाएगी अगर दोस्तों आपने ये मौका गंवा दिया तो। इन पांच दिनों के अंदर हमें जो सब कुछ हिला के रख देना है दोस्तों। और ये एक बहुत बड़ा मुद्दा भी है, क्योंकि जो रोजगार जो था वो भी छीन लिया गया, आपके लॉकडाउन का एक बहाना बनाकर, जो आपकी कोरोना को एक बहाना बनाकर ये सारी चीजें जो आपकी हुई है। और दोस्तों इसी पे जो मैं इसीलिए बात की है क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स मुझसे बोल रहे थे कि सर मेरा स्क्रीनशॉट लेकर आप जो वीडियो बनाइएगा, तो मैं दोस्तों आप सभी की आवाज़ को मैं समझता हूं, क्योंकि मुझे सुबह से लेकर आपके शाम तक यही कमेंट आती है, नेवी एमआर का ज्वाइनिंग कब होगा, वैकेंसी कब आएगी, पीएफटी अपडेट कब आएगा, ये सारे सवाल आपके बनते हैं, एयरफोर्स का एग्जाम कब होगा। तो इन सारे सवाल का दोस्तों एक ही सॉल्यूशन है, आप जो अब एकजुट हो जाइए, कोई आप पे जो ध्यान नहीं दे रहा है तो हमें ही अब सब कुछ जो करना होगा। तो गाइज उम्मीद करता हूं कि आपको जो जो मैंने बोला है ये आपको जो आप जरूर करेंगे। और अभी से दोस्तों सभी को वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और आपको जो अपनी मुहिम को जो जीतना है, हासिल करना है। तो दोस्तों मिलते हैं हम इसी अपडेट के साथ। ये कुछ नहीं आपको जो मैटर नहीं करना है, आपको जो बोला गया आपको सेल्फिश नहीं होना है, जो आपको बोला जा रहा है ये जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।